हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में पांच ऐसे स्टॉक लेके आए हुए हैं जो कि Swing trading के लिए काफ़ी बेहतर है, क्योंकि इसमें अभी ब्रेकआउट होने ही वाला है। तो ये बात आपको अच्छे तरीके से पता है कि ब्रेकआउट के बाद प्राइस काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट देता है, तो उसी मूवमेंट को कैप्चर करके हम लोग बहुत आसानी से 12 से 15 परसेंट का रिटर्न जनरेट करने वाले हैं। तो चलिए देख लेते वो कौन-कौन से स्टॉक है जिसमें अभी ब्रेकआउट होने वाले हैं। तो हम लोगों का सबसे पहला स्टॉक है हिंडाल्को, और इसमें बहुत ही अच्छे तरीके का असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बना हुआ है और अभी यहाँ पे प्राइस कंसोलिडेट कर रहा है। तो चांस है कि जब मार्केट खुलेगा तो मार्केट खुलने के एक या फिर दो दिन के अंदर में कुछ इस तरीके का कैंडल बना के ब्रेकआउट देगा। और तो फिर हम लोगों को एंट्री कब करना है दोस्तों? एंट्री का कंडीशन सिर्फ इतना रहेगा कि जो भी कैंडल बना के अगर इस लाइन को ब्रेक कर देता है, उसके बाद दूसरा वाला कैंडल अगर इसके हाई को ब्रेक करके ऊपर क्लोज होता है कुछ इस तरीके से, पहला कैंडल का हाई यहाँ पे और उससे ऊपर दूसरा वाला का अगर हाई होता है, तब हम लोगों को बाई साइड की ओर एंट्री प्लान कर लेना है। अब दोस्तों एसएल कहाँ पे लगाएंगे, तो हम लोगों का एसएल ये होगा 490 पे एसएल लगा लेंगे और टारगेट रहेगा 630, क्योंकि दोस्तों प्राइस अगर काफ़ी तेज़ी से ऊपर जाएगा तो टारगेट तो हिट करेगा ही करेगा और हम लोगों को अच्छा खासा profit हो सकता है। लेकिन दोस्तों अगर प्राइस ऊपर ना जाके अगर नीचे आने लगेगा तो हम लोगों का नुकसान होने लगेगा, तो कम से कम नुकसान हो इसलिए हम लोगों को एसएल लगाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो अगर आप ट्रेड लेना चाहते हैं यहाँ पे तो एसएल को हमेशा ध्यान में रखते हुए ट्रेड को इनिशिएट कीजिएगा। तो चलते हैं गाइज अपने सेकंड वाले स्टॉक की ओर, जो कि है डी मार्ट। इसमें देख लेते हैं कैसा पैटर्न बन रहा है। डी मार्ट ये रहा शेयर का नाम। अब दोस्तों इसमें भी ट्रायंगल वाले पैटर्न बना है, लेकिन इसमें डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बना हुआ है और यहाँ पे प्राइस कंसोलिडेट कर रहा है, तो यहाँ भी हाईली चांस है कि ये ब्रेक कर देगा एक या फिर दो दिन या फिर इस हफ्ते में कभी भी हो सकता है ब्रेक कर देगा। तो जैसे ही ब्रेक करेगा उसी समय हम लोगों को एंट्री नहीं करना है, इसके बाद वाला कैंडल को देखना है क्या इसके ऊपर जाके क्लोज हो रहा है या फिर नहीं। तो अगर उसके ऊपर जाके क्लोज हो रहा होगा तो हम लोगों को बहुत आसानी से बाई साइड की ओर एंट्री प्लान कर लेना है। अब दोस्तों इसमें एसएल कहाँ पे लगाएंगे, तो जो कैंडल ब्रेकआउट दिया रहेगा ना उसी के लो से थोड़ा सा नीचे अपना एसएल लगा लेंगे। यहाँ पे एसएल इसीलिए नहीं लिखे हैं क्योंकि यहाँ पे कुछ भी क्लियरली पता नहीं चल रहा है, तो जो कैंडल ब्रेकआउट करेगा उसी के लो से थोड़ा सा नीचे अपना एसएल लगा लेंगे। अब दोस्तों टारगेट हम लोगों का ये रहेगा 5144 पे हम लोगों का टारगेट रहेगा। तो टारगेट के लिए आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, हो सकता है लंबा इंतज़ार करना पड़ जाए, महीना दिन या फिर दो महीना का भी इंतज़ार करना पड़ सकता है, लेकिन आपको टारगेट हिट होता हुआ देखने को मिल सकता है और अच्छा खासा profit भी बन सकता है। तो चलते हैं गाइज अपने नेक्स्ट वाले स्टॉक की ओर, जो कि है एस आर एफ।
एस आर एफ और इसमें भी ट्रिएंगल वाले पैटर्न बने हैं जो कि है डिसेंडिंग ट्रिएंगल पैटर्न और बहुत अच्छे तरीके का पैटर्न यहाँ पे बना हुआ है, पूरा क्लियरली आप देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर भी प्राइस कंसोलिडेट कर रहा है। अब यहाँ पे बहुत हद तक चांस ये लग रहा है कि अब प्राइस यहाँ से ऊपर जाएगा तो अपने ट्रिएंगल पैटर्न का ब्रेकआउट देगा। तो जैसे ही ब्रेकआउट देगा उसी समय हम लोगों को एंट्री नहीं कर लेना है। ब्रेकआउट वाले कैंडल के बाद दूसरे कैंडल को देखना है क्या इसके बाद वाला कैंडल इसके ऊपर जाके क्लोज हो रहा है या फिर नहीं। तो अगर उसके ऊपर जाके क्लोज हो रहा है कुछ इस तरीके से, तब हम लोगों को बाई साइड की ओर एंट्री प्लान कर सकते हैं, मतलब प्लान करने के बारे में सोच सकते हैं। एसएल कहाँ पे लगाएंगे तो हम लोगों का एसएल ये रहेगा 2310 के आसपास अपना एसएल लगा लेंगे और प्राइस अपने ऊपर जाएगा तो टारगेट को हिट कर सकता है, 2840 पे टारगेट रहेगा, लेकिन इसके लिए आपको लंबा इंतज़ार करना पड़ सकता है क्योंकि दोस्तों देख सकते कितना लंबा टारगेट है तो समय भी लंबा देना पड़ेगा। तो एंट्री करना चाहते हैं और एंट्री करने के बारे में अगर सोचेंगे भी तो आप एसएल को हमेशा ध्यान में रखते हुए ही एंट्री कीजिएगा, क्योंकि प्राइस ऊपर जाएगा तो profit होगा, लेकिन नीचे आने लगेगा तो कम से कम नुकसान हो, इसलिए हम लोगों को एसएल लगाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलते हैं गाइज अपने नेक्स्ट वाले स्टॉक की ओर, जिसका नाम है एफ एल इंडिया। इसमें भी ट्रिएंगल वाले पैटर्न बने हैं, डिसेंडिंग ट्रिएंगल पैटर्न। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी भी ब्रेकआउट इसमें नहीं हुआ है, बस एक कैंडल ऊपर जा रहा है, बस उसका शैडो है, पर बॉडी ब्रेकआउट नहीं दिया है। तो यहाँ पे यही मान सकते हैं कि अभी ब्रेकआउट नहीं दिया है तो हो सकता है प्राइस नीचे आएगा, फिर इसमें कुछ कंसोलिडेशन करेगा ट्रिएंगल में, तब ब्रेकआउट देगा। तो जब तक ब्रेकआउट नहीं होता है तब तक इस स्टॉक को देखते ही रहना, इसमें एंट्री प्लान नहीं करना है। जैसे कि मान लेते हैं जिगजैग जिगजैग किया और यहाँ पे आके ब्रेकआउट दिया ना, तो यहीं पे हम लोगों को एंट्री करना, इससे पहले कभी भी एंट्री नहीं करना है। अगर एंट्री कर लेंगे तो बिना मतलब का टाइम पास होगा, यहाँ पे प्राइस में मूवमेंट अच्छा खासा होगा ही नहीं, तो एंट्री करने का कोई फ़ायदा ही नहीं बनता। इसलिए ब्रेकआउट का इंतज़ार करेंगे, जब तक प्रॉपर तरीके से ब्रेकआउट नहीं होगा तब तक हम लोगों को एंट्री नहीं करना है। तो एंट्री, तो एंट्री अगर ब्रेकआउट करता भी है तो एंट्री कब करेंगे, जो भी ब्रेकआउट देगा उसके बाद वाला कैंडल अगर हाई को ब्रेक करेगा तब हम लोग को एंट्री करना है। एसएल कहाँ लगाएंगे, तो ब्रेकआउट वाले कैंडल के लो से थोड़ा सा नीचे अपना एसएल लगा लेंगे। टारगेट हम लोगों का ये हो जाएगा 1505 पे हम लोग का टारगेट रहेगा। तो चलते हैं गाइज आज के लास्ट वाले स्टॉक की ओर, जो कि आज का पांचवा स्टॉक है बालाजी अमाइंस। इसमें भी ट्रिएंगल वाले पैटर्न बने हैं, डिसेंडिंग ट्रिएंगल पैटर्न, और यहाँ पे प्राइस दोस्तों कंसोलिडेट कर रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं प्राइस कंसोलिडेट कर रहा है और जहाँ पे कंसोलिडेट करता है ना उसी को चांस होता है ब्रेक करने का।
तो ये सपोर्ट पे कंसोलिडेट कर रहा है, तो चांसेस है कि इसी को ब्रेक करेगा और प्राइस नीचे आएगा। तो हम लोगों के पास सेल करने का कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि Swing trading के ऊपर हम बात कर रहे हैं, तो स्विंग में आप सेल नहीं कर सकते। अगर यही इंट्राडे रहता ना तो इंट्राडे में सेल कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों हम बात कर रहे हैं स्विंग का, तो स्विंग में सेल नहीं कर सकते। इक्विटी का बात कर रहे हैं, फ्यूचर एंड ऑप्शन में आप सेल कर सकते हैं, पर इक्विटी में सेल करने का कोई ऑप्शन नहीं होता है। तो अगर इस लाइन को ब्रेक करके प्राइस नीचे आ जाता है ना, तो हम लोगों को छोड़ देना है, इस स्टॉक को छोड़ देना है, कुछ नहीं करना है। तो जब इस स्टॉक को छोड़ ही देना है तो हम लेके क्यों आए हैं? आपको बताना चाहेंगे कि बहुत हद तक ये भी चांसेस बन रहा है कि प्राइस यहाँ से ऊपर जाएगा और अपने ट्रायंगल पैटर्न को पूरे अच्छे तरीके से अभी कंप्लीट नहीं किया। हो सकता है एक बार ऊपर जाके नीचे आए फिर ऊपर जाए तो पूरा कंप्लीट हो जाएगा, पूरा ट्रायंगल अभी भरा हुआ नहीं है, हो सकता है ट्रायंगल पूरा भरेगा और उसके बाद ऊपर साइड की ओर ब्रेकआउट करेगा। तो इंतज़ार करना है, अभी कुछ भी ऐसा बोला नहीं जा सकता। हो सकता है भर के ऊपर साइड में ब्रेकआउट करे या फिर नीचे साइड में ब्रेकडाउन करे, तो ऐसा अभी बोलना कुछ भी सही नहीं होगा। लेकिन देखते रहना है कि अगर ट्रायंगल के अंदर में आ जाता है और फिर ऊपर साइड की ओर ब्रेकआउट करता है, तब हम लोगों को बाई साइड की ओर बोले तो लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं। तो अगर ऐसा ऑप्शन आ, अगर ऐसा मौका देता है ये स्टॉक बालाजी अमाइंस, तब हम लोगों को बाई साइड की ओर अपॉर्चुनिटी देता है, तो हम लोग जरूर लॉन्ग पोजीशन बनाएंगे और टारगेट रहेगा हम लोग का 2550 पे, 2550 पे टारगेट रहेगा। एसएल कहाँ पे लगाएंगे ये बात तो आपको पता ही है कि ब्रेकआउट वाले कैंडल के लो से थोड़ा सा नीचे अपना एसएल लगा लेंगे। तो दोस्तों ये रहे आज के पांच स्टॉक। हम लोगों का सबसे पहला हिंडाल्को, जिसमें triangle pattern, D Mart triangle pattern, SRF triangle pattern, FL triangle pattern, Balaji amine triangle pattern. तो पांचों के पांचों स्टॉक में ट्रायंगल पैटर्न बने हुए हैं। कोई असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न है तो किसी में डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न है, लेकिन है सभी में ट्रायंगल वाले पैटर्न ही। और ये जो भी ट्रायंगल वाले पैटर्न होते सभी के सभी न्यूट्रल पैटर्न होते, कभी ऊपर ब्रेकआउट कर देते हैं, कभी नीचे ब्रेकडाउन कर देते हैं। तो इंतज़ार करना है, देखना है कि ब्रेकआउट पे हम लोगों को बाई करना है और ब्रेकडाउन पे हम लोग को सेल नहीं करना है, क्योंकि इक्विटी में Swing trading के लिए आप सेल नहीं कर सकते, ये हमें ऑप्शन ही नहीं मिलता है। तो अगर ऑप्शन आता है बाई करने का तो डेफिनेटली बाई कर सकते हैं। बाई करते समय एसएल को हमेशा ध्यान में रखते हुए बाई कीजिएगा, क्योंकि प्राइस ऊपर जाएगा तो profit तो देगा ही देगा, लेकिन नीचे आएगा तो नुकसान देगा। तो कम से कम नुकसान हो, इसलिए हमेशा एसएल को लगा के ही ट्रेड इनिशिएट कीजिएगा। तो उम्मीद करते हैं कि पांचों एनालिसिस आपको पसंद आए होंगे। अगर पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। चलिए चलते हैं, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में।